हुकूमत की पीडियाई की मकसूस नशिस्तों की राह में कानूनी दिवार खड़ी करने की कोशिश इलेक्शन एक 2017 में तर्मीम का बिल कौमी असम्मली में पेश बिल में मतारिफ तर्मी में कहा गया किसी सियासी जमास या वाबस्तगी का इकरार नामा तब्दील नहीं किया जा सकता जिस पार्टी ने मकसूस नशिस्तों की पहरेस्ट इलेक्शन कमिशन को ना दी हो उसे मकसूस नशिस्ते नहीं दी जा सकती वजीर कानून आजम नजीर ताडर ने कहा कई बार आएन की तश्रीक करते हुए उसे री राइट कर दिया जाता है अदालतों को आएन की री राइट करने या उसकी शिकों को निया रंग देने का इख्तियार नहीं बेरिस्टर गोहर का तर्मीम के खिलाब सुप्रीम कोट जाने का इलान मेडिया से गुफ्तिकों में बोले हुकूमत हमें मख्सूस नशिस्तों से महरूम करना चाहती है अपना हक नहीं चोड़ेंगे पहले जा रहाना आबाजिसाना बानिय पीटी आए का मौकिब फिर तबदिल अदियाला जेल में साहाफियों से गहर रिसमी गुफ्तिकों में साविक वजिर आज़म ने कहा फोज अपना नुमाइंदा मुकरर करें हम मुजाकरात के लिए तयार हैं सौरी की आगया मैंडिट वापिस करने और गिरफतार कारकुनों की रहाई की शरायत पी रखती है कहा फोज पर कभी इल्जमात नहीं लगाए बनके तनकीद की महमूद खान एजबज़ई पर भरुसा है उन्हें बास शीद का इख्तियार दे दिया है मुलक में गेर एलानिया मार्शल लौ नाफिस है मौसिन अक्वी ने आईज़ पंजाब से मिलकर हमारे लोगों पर जल्म किया उनसे कभी बात नहीं होगी मर्यम नमास की हकुमत को फाशिस्ट करार दे दिया मुझाकरात नहीं मौफी मांगे पंजाब की सीनियर वजीर मर्यम औरंग्जेब का बानी पीटियाई के बियान पर रदेमल एक्स पर पोस्ट में सीनियर सुभाई वजीर ने कहा खुद साकता इनकलावी फौज से किस बात के मुझाकरात चाहते हैं फाशिस्ट ये बाद सिर्फ और सिर्फ एक्तदार के लिए होती है एक्तदार की खातिर आएन तोड़ने वाला फाशिस्ट होता है विफाक वजीर अथातार ने पीटियाई को देशित कर जमाद और अदम इस्तिकाम की जमदार करार दे दिया कहा पहले कहते थे छोडूं का नहीं अब मुझाकरात के लिए मिनते की जा रही हैं आप कभी गिरेबान पकड़ते हैं कभी पाओं कौमी सिलामती पर कोई कॉम्प्रोमाइस नहीं होगा ओपोजिशन लीडर उमर अयूब ने वजिर आजम शेवाज शरीफ और वजिर आला पंजाब मर्यम नमाज को कौमी मुझरिम करार दे दिया मेडिया से गुफ्तकू में कहा नूनली की हुकूमत लंदन प्लान के तहत आई इनके बरसर एक्तेदार आते ही बिचली की कीमते आस्मान पर पहुंच गए पीडियाई हकूमत में बिचली का यूनर्स 17 रुपे था जो अब 50 सी रुपे तक पहुंच किया आई पीपी से गलत मौहिदे किये गए मसद्दिक मलिक की मजाकरात की पेशकर्ष को गयर संजीदा करार दिया अवाम को रिलीफ आई एम एफ की मनजूरी से मशूरूट क्या आवाम ना ही समझें कराशी चैंबर आफ कॉमर्स में खिताब करते हुए विफा की वजीर खिजाना मौहमद औरंजेब ने कहा आई एम एफ शरायत में रहते हुए जो रिलीफ मुम्किन है वो यकीन दिया जाएगा सर्फ तनखादार तबके पर बूज डालना मुनासिब नहीं रिटेलर्स, बिल्डर्स समेत हर शोबी को अपना हिस्सा डालना पड़ेगा जरही टेक्स सुभाई मौमला है तो अको है सुभाई हुकुमते इसे नाफिस करेंगी शराय सूथ में मुल्क ने महंगाई में कमी की नवी सुना दी कहते हैं महंगाई की शरा 38 से कम होकर 12 फीसे तक का गए मज़ीद कमी के लिग दमाद कर रहे हैं नो जवानों को रोजगार प्राहम करना वलीन तर्शी है नाइव वजीर आजम की एरानी सदर डॉक्टर मसूद पजश्कियान से मुलाकात तर्शमान दफ्तर खारजा के मताबक इसहागदार के एरानी सदर से मुलाकात हल परदारी की तकरीब के बात हुई वज़िर खारजा ने वजीर आजम और सदर मुम्लिकत की जानिब से एरानी सदर को इंतखाबात में जीट का पैगाम पहुंच जाया एरानी सदर ने पाकिस्तानी आला क्यादत की जानिब से पाक एरान मश्बूत आलकात को सराहा इसहागदार दोरा एरान मकमल करने के बाद पाकिस्तान के लिए रबाना गुजशता रोज एरान के नौम मंतखिब सदर मसूद पिजिशकियान ने औहदे का हल पुछाया था जमात इसलामी मतालबात पर डट गए धरना खत्म करने से एक पार फिर इंकार वजिर दाखला मौसिन अक्पी का लियाकत बलोज से टेलफोने के राबिता मुजाकरात का दूसरा दोर आज होका आफ़स नाइम और रह्मान ने धरने से खताब में कहा बिजली के बिल नाकाबले बर्दाश्त हैं अवाम पर उजाना महंगाई का बूस डाला जा रहा है हुकुमत ने हर्जीस पर टेक्स लगा दिया सिर्फ सांस पर टेक्स लगाना बाकी है अमिर जमात इसलामी ने महंगाई और आईपीपेस मौाहिदों के खिलाव मुलक भर में धरने शुरू करने का एलान कर दिया फोजीयों को बगावत पर उकसाने के अल्जाम में लेटिनेन करिनल वरिटार्ड अकपर हुसेन का कोर्ट मार्शल रैंक जब्द करके 14 साल की कैद सुना दी आईएस पियार के मताबक में जासे दालत ने मुनासिब अदालती अमल के जर्याए अकपर हुसेन को मुश्रिम करा दिया सजा के मताबक आफिसर का रैंक 26 जुलाई को जब्द कर लिया गया इसे जर्म में साबक मेजर आदिल पारुक राजजा और साबक कैप्टन हैदर अजा महदी का भी कोर्ट मार्शल किया गया था